तो हेलो गेमर इटीज में सेल्सो और इंटरनेट कैफे सेमूलेटर के एक और एक एपिसोड में आप सभी का सुवागत है तो जैसे कि आपने मेरी पुराने वीडियो में देखा होगा कि हमारे पास जितने भी बिटकोईन देना वो सब के सब हमने भाई बेच दिये थे और उन्हें बेच के हमें इतने जदा पैसे मिले थे इतने जदा पैसे मिले थे मतलब मैं क्या बताओ पूरे भाई 14,000,000 डोलर हमको मिल गे थे बिटकोईन बेचने में मज़ा आ गया था फिलाल भाई अभी तो हमें काफी ज़्यादा भूग लग लग लिए तो खाना पीना तो मैंने खा लिया है एक मिनिट में टाइम देख लू कितना हो गया ओ तरीकी भाई यहाँ पर साड़े नो बच चुके तो फटा फट सा भाई हम चलते हैं अपनी दुकान के लिए वैसे भी यहाँ पर अगर हम लेट भी जाएंगे तब भी कोई ज़्यादा खास फरक नहीं पड़ेगा क्योंकि अभी फिलाल हमारे पास 14 लाग डोलर है और यह कोई कम रिकम नहीं है मतलब भी यहाँ पर अगर मैं काम भी ना करूँ ना तब भी यहाँ पर मेरी जिंदगी ना बड़े मज़े से निकल जाएगी लेकिन तब भी हमें यहाँ पर काम तो करना पड़ेगा क्योंकि हमें यहाँ पर कम से कम 50 लाग डोलर कमाने वो मेरा टार्गेट है तो जब वो complete हो जाएगा ना उसके बाद भाई यहाँ पर मैं अराम करूँगा पूरे टाम ठीक है फिलार भाई यहाँ पर कुछ खास इसने यहाँ पर sale पर लगाया नहीं है पता नहीं भाई यह कुछ नई बढ़िया चीज़े क्यों नहीं लेके आता वो यह boring चीज़े लेके आता है तो भाई हम finally पहुच चुके अपनी धुकान की तरफ और इसको हम open कर लेते क्योंकि यहाँ पर हम बिल्कुल वेट नहीं करने वाले ठीक है तो धुकान हमने भाई यहाँ पर open कर दी है फटाफर से यहाँ पर सफाई का काम शुरू करते भाई हमको फटाफर से सफाई करनी बढ़ेगी क्योंकि यहाँ पर भाई मैंने अपनी शॉप को open कर दी है तो यहाँ पर भाई customer आने का time हो चुक है फिलाल तो भी अभी जो time और अब वो 10 बच चुके मतलब भी यहाँ पर हमने एक घंटा बिन दुकान को लेट खोले पर चलो को इबाद न यहाँ पर हमने दुकान को खोलतो दिया है बस यहाँ पर सफाई का काम हम कर रहे एक मिनृट यह कचरा कहां फस गया है ऐसे कचरे को साफ करने में बड़ी दिक्त आती है जो टेबल के अंदर होता है या फिर या चेर में फसे होते हैं इनको साफ करने में बहुत बहुत मेहनत लगती है एक मिनट पर यहाँ पर सफाय काम खतम हो गया और हाँ दोस्तों यहाँ पर देखो कर मैंने ये वाला सेटप बनाया था जो भाई मुझे बहुत ज़्यदा पसंद आया मतलब भाई अब हमारे ये वाले रूम से भी हम कमाई कर सकते और तेरी की भाई यहाँ पर कस्टमर आने शुरू हो गये तो फटाफ़ट चलते हम अपने सैकेंड फ्लोर की तरफ वहाँ पर भी हम थोड़ी सफाय कर लेते एक मि यहाँ थीन डबब रहे गे इसको भी सफाय कर लेते हैं पीजा डबब रहे चलो ठीक है ओ भाई यहाँ पर कस्टमर भी आ चुका है अज यहाँ पर लगता है कमप्लें होने वाली है सफाय को लेके एक मिनट भाई अपर तरह कि यहाँ पर मेरे इतने सारे माईनर कहा चले ग इतने सारे मेरे माईनर कहां चोरी करके ले गया बंदा यार ये तो मेरा दिमाग खराब हो गया भाई यहाँ पर मैंने इतनी मुश्किल से माइनर ले किया है ये ओ भाई ये छोर का बच्चा एक मिन में एक काम करता हूँ इसको यहाँ से थोड़ा अजाद करके देखता हूँ यहाँ पर ना ये मेरा समान जब चुराता तो उसे कहा ले जाता है क्योंकि मेरे को लगता है भाई ये कही ना कही तो छोड़ता ही होगा अगर मुझे वहाँ पर माइनर दिख जाएंगे ना तो मज़ा आजेगा मैं एक काम करता हूँ पहले तो भाई ये अटक चुका है इसको यहाँ से निकालता हूँ और आज हम यहाँ पर क्या करने वाले भाई आज हम यहाँ पर ना इस चौर का पीछा करने वाले मतलब भाई यहाँ पर इस समान ले जाएगा हम इसको भाई रोकेंगे नि मारेंगे नि हम इसका पीछा करेंगे कि भाई यह कहां तक भाई जाता है ठीक है कहां तक जाता है कहां तक भाई यह है ना हमारे समान को ले जाता है इससे हम यहाँ पर पता लगा पाएंगे कि हमारा यहाँ पर जितने भी माइनर थे वो सब इसने कहाँ पर रख दिये यार एक माइनर नहीं था दो माइनर नहीं थे कम से कम भई यहाँ पर मेरे पास ना सो माइनर थे यार वो सब के सब पता नहीं कहां गायब होगे यार मेरे को तो भाई बहुत ज़्यादा घुसा आ रहा है पता है आपको एक माइनर लगाने में कितनी ज़्यादा मैनत करनी पड़ती है मतलब भाई अगर ये चोट इन में से कोई साभी सेट अप ले जाता ना मैंने सो माइनर लगाय थे अब हिसाब लगा लो मेरे कितने ज़्यादा घंटे इसने बरबाद कर दिया यार एक मिनट भई चोरा रहा चोरा रहा भई हम को उसका पीछा करना है भई आज आज में हम यही करेंगे उसका पीछा करेंगे कि यहाँ पर वो चोरी करके ना हमारे समान को कहां ले जाता है तो अभी वो रुक तो गया है ए ओ अंदर जा रहा अंदर जा रहा भई बोडी कार्ड उसको रोकियो मत उसको अंदर जाने देना तो थोड़ा फीट कर ले तो भई अंदर तो जाएगा यह जैसी अंदर जाएगा न अरे नई यार यह तो निकल गया एक मिनट भाई यहाँ पर भिखारी भी आ चुका है उसको तो मैं पेलूँगा आज मेरा दिमाग खराब हो रहा है एक मिनट कहां गया वो तो यह रहो भाई या मेरा दिमाग खराब हो गया यहाँ पर मैं इतनी महनत से माइनर लेकर आगा था वो सब के सब भाई यहाँ पर चोरी हो गए या फिर क्या हुआ उनके साथ मेरे को तो भाई चोर पर पूरा का पूरा शक है लेकिन भाई यहाँ पर मेरे को यह भी लगता है कि यह चोर इतने सारे माइनर लेकर जा नहीं सकता है क्योंकि यह एक टाइम पर एक ही समान लेकर जाता है तो पता नहीं या तो माइनर के पीछे यह है या फिर कोई होर भी हो सकता है लेकर यहाँ पर अगर किसी को माइनर लेकर जाना होता एक मीनट क्या पता भाई मेरे दुकान में पुलिस वाले आके हमारे सारे माइनर तो नहीं लेगे क्या तबी तो भाई यहाँ पर मेरे को माइनर का बिल देना पड़ रहा है नहीं तो भाई ऐसा आग से पहले तो कभी नहीं हुआ मैंने यहाँ पर कभी भी माइनर का पनल्टी बिल्ड तो कभी भी नहीं दिया तो शायद से ऐसा हो सकता है क्योंकि आपको पता ही है माइनर से माइनिंग करना ना इलिगल है तो क्या पता इसके चकर में हमारे दुकान में पुलिस वाले आयोंगे उन्होंने रेड करी होगी और जब उन्होंने धेर सारे माइनर देखे तो क्या पता भाई यहाँ से वो सारे के सारे माइनर लेके चले गये होंगे ऐसा भी हो सकता है भाई लेकिन अभी मुझे पूरा भरोसा नहीं है लेकिन जहां तक भाई मैंने बिल्द देखा तब मुझे लग रहा है कि यहां पर भाई यार जितने भी माइनर समारे वो ले गए है वो ले गे पुलीस वाले क्योंकि भाई यहां पर जो चोर है ना वो माइनर अगर लेके भी जाता है तो ये थोड़ा मुझे मुझे मुश्किल लगता है लेकिन जहां तक मुझे लगता है कि पुलिस वाले हमारे दुकान में आयोंगे उन्होंने माइनर ले जायोंगे ऐसा कुछ मुझे लगता है लेकिन बाई एक तरफ से मुझे ये भी लगता है कि मैं काफी time से माइनिंग कर रहा हूँ और अगर पुलिस वाले को मेरे पर शक होता तो बाई वो काफी पहले हमारे हमारे यहाँ पर जितने भी माइनर थे वो ले जाते यार मतलब भई मैं को माइनिंग करते करते न मेरे ख्याल से यहाँ पर होगे मुझे कम से कम 20-25 दिन तो होई गे और इतने दिनों में भई पुलिस वारों ने मेरे से एक भी माइनर नहीं लेके गे और अब देखो भई यहाँ पर सारे के सारे माइनर लेके चले गे को चला सकता हूँ फिलाल तो भई अभी मैं यहाँ पर बस वेट कर रहा हूँ कि कब चोर आएगा मेरे दुकान में और चोरी करके यहाँ से एक भी समान ले जाएगा ना तो उसका मैं पीछा करूँगा पीछा करने के बाद भई मैं देखूँगा कि वो मेरे समान को कहा ले जाता है ताद कि मैं यह सब कुछ जाना चाहता हूँ और ये मुझे तभी पता लगेगा जब भई मेरे दुकान में चोर आएगा और समान को ले के जाएगा लेकिन अभी तो फिलाल भई मेरे को और इससे मैं इन सब को पेलने वाला हूँ हाला कि मेरे पे थोड़े से इसका चार्जिस तो लग जाएंगे लेकिन क्या करें इनको यहां से अजाद तो करना पड़ेगा ठीक है दो को तो मैंने अजाद कर दिया है और इस लेडिस को भी अजाद कर देता हूँ ठीक है और कौन फसा हुआ है यह फसा हुआ है यह भी फसा हुआ है और कौन यहाँ पर फसा हुआ है यह भी फसा हुआ है सब के सब फसे हुए गए दर मेरे सिस्टम में मतलब आप देख रहो सब के सब कैसे फसे हुए तो भाई यार इनको अजाद करना पड़ेगा बेबगुफी चीज कर दी मैंने मतलब मेरे को सोचना चाहिए था यार कि अगर इनको मारूंगा ना तो कहिए मेरे सिस्टेम में ना गिर जाए और यहां पर मेरे को ऐसा हुआ भी मेरा सैट अप पूरा का पूरा खराब हो गया एक मिनिट इसको कहां रखू भाई मेरे को तो गभी-ख़ई लगता है ना बैई यहां पर मेरे को आर किड मशीन को भेज दीनी चाहिए इसके चकर पर ना मेरे दुकान में स्पेस बहुत कब है और कस्ट्मरों को आने जाने में बहुत दिक्कत आती है और यहाँ पर मेरे कुछ कुछ सब्सक्राइबर तो ये भी कह रहे थे कि यहाँ पर मैं कुछ एक्सपेरिमेंट करूँ अपनी दुकान पर मतलब भई एक सब्सक्राइबर तो ये भी कह रहे थे लगने वाल है ना क्योंकि यहां पर एक एक सिस्टम को सेट करने में बहुत ज़्यादा महनत लगती है और यहां पर आप चाहते हो कि में साला सिस्टम बेज दू और एक आर्किट गेम्स एक नहीं मतलब कई सारे आर्किट गेम्स को लिया हूँ पूरे के पूरे सेकंड फ्लोर में फ्रस्ट फ्लोर में होने वाला है नहीं सेकंड फ्लोर में तो नहीं होगा ओनली फ्रस्ट फ्लोर में हम करेंगे आर्किट गेम्स का पूरा का पूरा साइटप ठीक है तो 200 लाइक इस वीडियो में आएंगे तब जाकि वह होगा नहीं तो वो करने में न मेरी जान निकल जाएगी बहुत ज़्यादा मुश्किल होगा वो तो लाइक्स आएंगे इस पे तो होगा नहीं तो भाई नहीं होगा ठीक है फिलार भाई यहाँ आपना अभी तो में एक सिस्टम को सेट कर रहा हूँ यह लैप्टोप बाला सिस्टम है यार यह मैंने थोड़ा सा घरबर कर दिया वैसे भी हमारे पास यहाँ पर आपना काफी ज़्यादा टाइम है क्योंकि हम यहाँ पर वेट कर रहे हैं चोर का क्योंकि हमें देखना है कि वो हमारा चोरी का समान कहां लेके जाता है एक मिनट भाई यह चेयर है 야 सैट ही नहीं होरी? आ ठीक है सैट हो चुक है सिस्टम पूरा तो अब सिक भाई यहां पर चोर नहीं आ रहा है यार फता नहीं है वयसे तो भाई यहां पर वो दिन रात आता गुमता विरता रहता है लेकिन आज मुझे चोर कहीं दिखी नहीं रहे भाई वही बात होगे ना कि जब आप किसी चीज को डूनते हो ना कि वो आ जाए या वो मिल जाए तो मिलती नहीं है बेशिक वो आपके सामने क्यों न रखी हो फिलार भाई यहाँ पर मैंने एक AC को ओन करा था उसको यहाँ पर लगा के देखते हैं कि यहाँ पर भाई टैंपरेचर पर कितना ज़्यादा फर्क होता है तो अभी तो यहाँ पर टैंपरेचर काफी ज़्यादा हाई है और यह धीरे-धीरे कम तो होई रहे तो मेरे क्यार से यहाँ पर भी एक AC लगाना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पर भी temperature काफी ज़्यादा बढ़ रहा है एक मिनट भाई बाहर मुझे चोर दिखा एक मिनट है एक मिनट भाई हम थोड़ा यहाँ पर लुक के देखते हैं चोर क्या पता भाई हमें देखके अंदर ना आ रहा हो इसलिए हम यहाँ पर थोड़ा लुक के देखते हैं अरे आजा आजा भाई कहां गया यार वैसे तो भाई यह आता फिरता रहता है अंदर तक लेकिन आज पता नी चोर इतना रखर ओ भाई मेरे को देखके भाग गया अरे यार मेरे को देखके भाग की रहा है आज मैं तेरे को नहीं मारूँगा उल्टा आज मैं तेरा पीचा करूँगा एक मिनट भई यहाँ पर देखो कितने ज़्यादा हमें unfair attack के बिल आ चुके भई इतने ज़्यादा इनका टोटर तो भई यहाँ पर ना 8000 कुछ बन रहा था तेरीकी भई इतने ज़्यादा लोग को हमने पेला ना कि यहाँ पर हमारा बिल भी 8000 डोलर का बन चुक है फिलाल भई अभी हमारे पास तो काफी ज़्यादा पैसे मतलब भई 14,40,000 डोलर तो हमारे बढ़ेंगे ना तब भई हमें यहाँ पर भाई जितने भी बिटकोईन है सबके सब सेल कर देंगे तब देखना भई हम कितने ज़्यादा रहीज हो जाते फिलाल अभी भी हम काफी ज़्यादा रहीज है 14,000,000 हमारे अभी अकाउंट में तो यह बहुत ज़्यादा बड़ी पोना चक के भार फैकू और इसकी जगा कोई नया सिस्टम लगाओ बसलब इतना ज़्यादा मेरा धिमाग खराब कर देता है फिलाल भाई यहाँ पर हम जिसका वेट कर रहे ना वो होई नहीं रहा एक मिनड़ी यह पुलिस वाला है क्या लगता है यही मेरे सारे के सारे में मैं पैसे देता हूं इसमें से खुली यहाँ पर आने के और यहीं मेरे यह पर माइनर को लेके चला गया है ऐसा मुझे लगता है और पता नहीं सा कितनी सच चाही है क्योंकि मैंने खुद से तो नहीं देखा है हाँ मुझे यहाँ पर एक बिल asking और एक मिनट यह बेगर अंदर कैसे घुच गया है यार अब ये अंदर घुच के न सारे के सारे सिस्टम खराब कर देगा तब ये मुझे वो बिखारी पसंद निये बिलकुल भी क्यों कि ये वो अंदर सारे के सारे सिस्टम हमारे खराब कर देता है एक मिलिट उसको थोड़ा पीछा कर ले भाई वो जाता कहाँ पर है देखरो भाई कैसे चल रहा है ये टेटा मेटा होगे अरे भाई सीधी तरी किसे चल ले न तो आके भाई गेम वगेरा देख कोई चकर नहीं है बस मेरे किसी भी सिस्टम को खराब मत करियो अगर खराब करेगा न तो भाई तेरी सेवा पाने मैं ढंक से कर दूँगा और वैसे भी आज मेरा दिमाग बहुत ज़्यादा खराब है एक तो भाई यहाँ पर मैं इतनी मुश्किल से माइनर लेके आयता न वो सब के सब चोरी होगे तो यह देखो भाई यह रहा हमारा चोर और यह देखते है भाई कहां जा रहा है इसका भाई हम पीछा करें ओ प्लिस वाला भी उसके पीछे ही है क्या बात है भाई प्लिस वाला भी उसके पीछे ही है और यह कहां अरे यार मेरी दुकान के तरफ जाना तो यहां क्यों गूम रहा है मेरे दुकान पर इतने सारे समान रखे हुए और मैं भी वहाँ पर नहीं हूँ तो जाके चोरी कर भाई यार लगता भाई आज चोर का मन नहीं चोरी करने का नहीं तो भाई यहाँ पर यह मेरी दुकान में आई जाता है एक मिनट टाइम तो भाई हो चुका है दुकान को बंद करने का तो मेरे क्याल से आज भाई चोर का मोड नहीं था और आज हम पता नहीं लगा पाए कि वो यहाँ पर चोरी करके समान कहां ले जाता है लगता कली पता लगेगा फिलाल यहाँ पर हमारे Bitcoin के price तो काफी ज़्यादा कम है तो क्यों न भाई यहाँ पर हम न कुछ Bitcoin buy कर लेते क्योंकि minor तो हमारे सारे के सारे गायब होगे तो अब हमारे पास बस यही कर सकते है बिटकोईन को यहाँ पर बेज सकते है और खरी सकते है तो अभी बिटकोईन का प्राइस काफी ज्यादा कम है तो देखते हैं यहाँ कितने बिटकोईन बाई कर सकते हैं तो यहाँ पर हम 550 बिटकोईन दो बाई करी सकते हैं रिखले के Migrant, देखिने कि यहां गड़फिया करते हैं, तो यहां पर बायप कर लेते हैं, मैरे क्या तकार सूभद कर सकते हैं, तो पीच पुर में, तो तो हम सू पचास भायप लिए क्रेखिसे हम इस बड़े गारे के रहीं, मतलब जैसा आपने देखा है था हमने दो लाग से शुरू करा था और यहाँ पर चोदा लाग हमने बना लिये थे तो एक मिनट बही चोर यहीं गुम रहा है लेकिन बही पुलिस वाला भी उसके साथ ही गुम रहा है तभी यहाँ पर ना वो हमारे दुकान के अंदर नहीं आ रहा है नहीं तो वो आ रहा है आ रहा है भी आ रहा है ओ भाई आने वाला था वा अंदर एक मिन यह रुक गया मेरे काल से अंदर जाएगा ये ये चेक कर रहा है कि भई यहाँ पर अरे यार इतना धर क्यों रहा है ये चोराज अबे भई डर मत इतना है यार मैं दुकान को खोल के चला जाता हूँ ठीक है थोड़ा यहाँ लुक के देखते क्या पता वो वाप अरे यार इतना ज़्यादा धरपोक है ना ये हमारा मुझे लगा था भई आज ये चोर अंदर आएगा लेकिन भई ये अंदर ही नहीं आ रहा है पता नि एक वारी गल्ती से आ गया था उसके बाद अठक गया था पता नि भई ये चोरी क्यों नहीं कर रहा है सिक्रिट जगा है जहाँ पर इसमान को रखता है ठीक है वो सब हमें पता लग जाएगा तो अभी भई हमारे दूसरा दिन है और भूग तो लग रही है भई बहुत भूग लग रही है तो खाना पीना खा ले जाए पहले क्या क्योंकि भूग हमें काफी जदा लग रही है एक मिनट सामने दुकान है तो हमारे पास तो पीजा खा लेते पीजा खाके मेरे ख्याल से भूग शान्द हो जाएगी तो भई यहाँ पर भूग भी शान्द हो चुकी है और यहाँ पर भई अभी तक हमें नहीं पता लगा है कि चोर भई समान चोरी करके कहां ले जाता है तो एक काम करते है भई यहाँ पर सबसे पहले तो भई थोड़ी सी साफ सफाई कर ली जाए ओ भई यह क्या कर रहा है इतर यार भई मेरी दुकान पर अभी कोई भी नहीं है और इसको देखो भई यहाँ मेरी दुकान में बैटा हुआ है बड़े मजे से बैटा हुआ या खड़ा हुआ आप कह सकते है जो भी है तो भई वो बड़े मजे से भई यहाँ पर खड़ा हुआ है मतलब यार उसको यहां पर कोई गेम भी नी खेल ली बस आके खड़ा हुआ है और कोई भी customer नहीं है यार उपर से मैं दुकान को बंद करके गया था मतलब भ één दर्वाजा बंद करके गया था लेकिन भैं यहां पर अभी तर कोई भी customer आया नहीं और वो बैगर पहले ही आ गया अब मैं क्या बता हूँ भाई मुझे कितना ज़्यादा गुस्ता आ रहा है कि शुरुवात में या मेरे को उसकी सकल देखनी पड़ी यार वो बंदा ना मेरे यहाँ पर सारे के सारे सिस्टम खराब कर देता है तब से मुझे वो पसंद नहीं है पहले भाई मैं उसको रोकता नहीं था अपर इन दुकान में आने में जब मेरे यहाँ पर ज़्यादा समान नहीं था तो फिलाल तो यहां पर अभी साफ सफाई काम चल रहा है और देखते भई आज के दिन हमारे दुकान में वो चोर का बच्चा आता कि नहीं आता अगर आएगा ना भई उसको भई हम पीछा करेंगे और देखेंगे वो भई कहां तक हमारे समान को लेके जाता है एक मिनट भई देखते है भई आज अकर चोर चोरी करने आजएगा तो मज़ा आजएगा ने तो आज का दिन भी ऐसा ही जाएगा ठीक है तो दीदरे कस्टमर आने शुरू तो हो गए थोड़ा वेट करते जब चोर चोरी करने आएगा तब देखेंगे क्या होगा तो गास भई यहां पर अब तो दुकान का बंद करने का टाइम भी हो चुका है लेकिन अभी तक भई यहां पर चोर चोरी करने आया नहीं है पता ने भई यार उस चोर को क्या हो गया है वैसे तो भई यहां पर वो ना हर एक घंटे बाद आता रहता था चोरी करने के लिए लेकिन भई यहां पर वो पिछले दो दिन से बस एक ही बारी आये था चोरी करने के लिए और वो भी यार फस गया था मेरे सेट अप पे लेकिν है यहां पर आज यार वो चोरी करने आये नहीग खेर बैए यहां पर आज एक बहुत बढ़िया चीज हुई है कि यहां पर जो हमारे Bitcoin को buy कर ले क्योंकि आज उसका price तो बहुत बहुत ज़्यादा down है अगर यहाँ पर मैं एक दिन का होर वेट करता है तो 14,00,00 डोलर के मैं यहाँ बिट कोई कर लेता पर चलो कोई बात नहीं अभी उसका price down है तो आज हम यहाँ पर इतने भी Bitcoin बाय कर सकते ना उनको बाय कर लेंगे ठीक है तो देखो भाई यहाँ पर price कितना ज़्यादा कम है अठासो डोलर Bitcoin का price है इससे ज़्यादा कम price आपने पहले कभी देखा होगा तो यहाँ पर भाई हम देखते कितने ज़्यादा Bitcoin हम बाय कर सकते ठीक है तो 70 तो नहीं बाय कर पाएंगे 17 तो बहुत ज़्यादा कम हो गया 50 नहीं 50 में 90,000 डोलर ची होगा और अभी इतने पैसे तो नहीं हमारे पास अभी हमारे पास यहाँ पर 80,000 डोलर तो होई चुका है तो यहाँ पर मेरे ख्याल से 45 तक हम बाय कर सकते मैं सोच रहा हूँ कि थोड़ा सा होर वेट कर लेते हैं यहाँ पर जब हमारे पास 1,00,000 डोलर या फिर 90,000 डोलर कुछ हो जाएंगे तब हम यहाँ पर भाई बाय कर लेंगे ठीक है क्योंकि वैसे भी हमारी तुकान को बंद होने में बस एक घंटा रह गया है एक घंटे के बाद हम भाई अपने दुकान को बंद कर लेंगे और जितनी भी हमारी कमाई होनी थी वो यहाँ पर हो जाएगी ठीक है तो हमें काम कर ओ भाई चोर दुबारा से आ रहा है यार शायसे भाई अब यह आके हमारे दुकान में चोरी कर ले लगता भाई इससे आज रिक्वेस्ट करनी पड़ेगी कि भाई मेरी दुकान में चोरी कर ले तो यहाँ पर तो भाई ऐसा चुप चुप के देख रहा हूँ कि वो चोरी करने आये तो सही अरे नहीं यार वो दुबारा से भाग गया पता नहीं भाई वो क्यों टर रहा है में दुकार में चोरी करने से नहीं तो भाई यहाँ पर वो काफी ज़्यादा चोरी चकारी करता रहता है और यहाँ पर कस्टमर तो काफी ज़्यादा आ चुके एक मिनट भाई यहाँ पर दुकान को बंद करने का टाइम हो चुका है और अभी हमारे पास यहाँ पर 87,000 डोलर पड़े हुए तो यहाँ पर देखते हैं भाई और मेरे ख्यास यहाँ पर 90,000 डोलर तो हो जाएगा हमारे पास दुकान को बंद करते हैं ठीक है तब हमारे पास यहाँ पर जितने भी पैसे होंगे न उन सबसे यहाँ पर हम बिटकोईन बाई करने वाले हैं क्योंकि आज उसका प्राइस बहुत ज़्यादा कम है तो मेरे ख्यास यहाँ दुकान बंद हो चुकी है तो यहाँ पर हम भाई इसको भी गेरी देते हैं ठीक है तो अब भाई हमने दुकान को बंद कर लिया है और जितने भी कस्टमर है अब वो घर जाने के लिए रेडी हो रहे ठीक है अब भाई हमारे पास यहाँ पर जितने भी पैसे थे उनके यहाँ पर हम buy करने वाले भाई bitcoin ठीक है तो 92,000 डोलर हो चुके 94,000 डोलर हो चुके तो 50 bitcoin हम buy कर सकते ठीक है भाई यहाँ पर हमने 50 coin हो और extra buy कर लिए तो अब हमारे पास जो bitcoin है वो है 602 bitcoin भाई इतने ज़ादा bitcoin जब इनका rate बड़ेगा न कह रहा हो भाई यहाँ पर हमना इतने ज़ादा पैसे कमा लेंगे कि आप सोच भी नहीं सकते हो मेरे क्याल से भाई यहाँ पर हम कम से कमना 20,000,000 डोलर तो बनाई लेंगे मज़ा आजाए गुरू मैं सही कह रहा बहुत ज़दा मज़ा आएगा लेकिन भाई यह चोर का बच्चा भाई चोरी करने ने आया मुझे इस बात का गुसा आ रहा है गुसा मुझे इस बात का भी आ रहा है कि यहाँ पर भाई मेरे सारे के सारे माइनर चोरी होगे बस एक माइनर पतानी क्यों छोड़ दिया बही जब सारे के सारे लेई गया था तो एक माइनर को भी लेकर ही चल जाता ना यार बतानी एक माइनर भाई क्यों छोड़ दे उस बंदे ने फिलाल भाई यहाँ पर माइनर तो आप मैं दुबारा से नहीं लेकर आपाऊंगा क्योंकि आपको पता ही है एक-एक माइनर को लेकर आने में ना कितनी जादा मेहनत लगती है तो दुबार से मेर से वो मेहनत तो नहीं होने वारी फिलाल भाई मुझे लगता है आज के लिए इतना काफी होगा तो अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो लाइक जुरू कर देना, कमेंट कर देना, शेर कर देना अपने दोस्तों के साथ और जो लोग मेरी वीडियो को पहले बारी देख रहे है चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दवाना मत भूलना बाकि मिलता हो मैं आपसे अगले वीडियो में तब तक अपना ख्याल रखिये, बाई बाई